जब इंटरनेट नहीं था, सीडी नहीं था, डीवीडी नहीं था, उस समय मस्त राम की किताबें आती थी। मस्त राम को फेल कर दिए Nitish Kumar. च्युइंगम को दम भर चबाइए और पेट के अंदर नहीं डालिए, बाहर फेंक दीजिए।
हम्म,
पान को दम भर चबाइए, अंदर नहीं डालिए, बाहर फेंकते जाइए।
हम्म, हम्म,
उसी तरह खैनी यहाँ रख लीजिए, खाना नहीं है, जब उसका मज़ा पूरा आ जाए तो अंदर नहीं डालिए, बाहर फेंक दीजिए।
हम्म।
Nitish Kumar का कोई भी बयान हो, टीवी पे चलने से पहले उसको सेंसर बोर्ड से पास कराना चाहिए। बेटा के चक्कर में बेटी पैदा की, यह बयान किसका है? आदिवासी समाज की विधायक सदन में आदिवासियों की समस्याओं पर बोलती है तो Nitish Kumar कहते हैं कि आप इतनी सुंदर हैं। अब ऐसा ऐसा आदमी कौन प्रधानमंत्री बनाएगा? Nitish Kumar हिट विकेट हुए हैं, हिट विकेट, अपने बैटवा को विकेटवा पर मार दिए हैं, Out, PM candidate से आउट।
हिट विकेट, out.
आप बहुत बड़े डॉक्टर इस देश के हैं, ये क्या हो रहा है सर Nitish Kumar के साथ?
एज तो कोई फैक्टर नहीं होता है, लेकिन डिमेंशिया हो सकता है इस एज में।
तो Nitish Kumar खुद एक मेंटल हॉस्पिटल बनाए हैं, 123 करोड़ खर्चा किए हैं कोलीवर में। Nitish Kumar के बनाए अस्पताल में Nitish Kumar को भर्ती करा के उनके मानसिक स्थिति की जांच करानी चाहिए।
Nitish Kumar ने विधानसभा और विधान परिषद में लड़का लड़की के संबंध को लेके जो कुछ कहा उसको लेके सियासी घमासान भी है और सामाजिक तौर पर भी उनकी भर्त्सना हो रही है। इसी पे प्रतिक्रिया लेंगे। वेद जी हैं, बिहार के वरिष्ठ पत्रकार हैं। सर, पहली बार, पहली दफा जब आपने सुना, क्या मन में आया, कैसी प्रतिक्रिया रहेगी आप?
कौन सी Nitish कौन बोले हैं?
तो हम बोल भी नहीं सकते हैं सर।
अब यही समझिए कि आप बोल नहीं सकते हैं और बोल दिए हैं। देखिए Nitish Kumar जो बोले हैं, बयान दिए हैं, उतना नीचे हम गिर नहीं सकते हैं, लेकिन दूसरी तरीके से हम इसको समझा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
कई चीज़ हम लोग खाते हैं, कुछ चीज़ खाते हैं और अंदर चल जाता है, और कुछ चीज़ चबाते हैं और चबा के खाते नहीं, उसको फेंक देते हैं बाहर।
हम्म, हम्म,
Nitish Kumar की भाषा में बाहर फेंक देना।
हम्म,
और कुछ चीज़ खाते हैं तो अंदर चल जाता है। जैसे हम कुछ खाना खाए, फल फ्रूट खाए, उसको खा के पेट के अंदर चल जाता है। कुछ चीज़ खूब देर चबाते हैं, चबाते हैं, चबाते हैं और एक समय ऐसा आता है कि बाहर फेंक देते हैं। जैसे च्युइंगम, च्युइंगम को दम भर चबाइए और पेट के अंदर नहीं डालिए, बाहर फेंक दीजिए।
हम्म,
पान को दम भर चबाइए, अंदर नहीं डालिए, बाहर फेंकते जाइए।
हम्म, हम्म,
उसी तरह खैनी यहाँ रख लीजिए, खाना नहीं है, जब उसका मज़ा पूरा आ जाए तो अंदर नहीं डालिए, बाहर फेंक दीजिए।
हम्म। ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए कि देखिए, हमको एक कहानी बताते हैं, हमारे दादाजी एक कहानी कहते थे कि उनके गांव में एक दोस्त थे और पूरा चिलम फूकते थे, पूरा चिलम सब मना करता था, चिलम मत मारो मत मारो, तो बोलते थे बलना आप जानबे नहीं करते हैं, इसमें जो मज़ा है वो कहीं नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और चिलम इतना मारे कि कुछ का कुछ कर देते थे, बोलने का कुछ बोल देते थे, कुछ दिमाग काम करना बंद कर दिया।
बूढ़ा का जितना गांव में भौजाई थी सब एक जहाँ जाके गंदा गंदा बात बोलते थे। तो गौवा में क्या हुआ कि जैसे ही बूढ़ा को देखा कोई तो महिलाएं घर में दरवाज़ा बंद कर लेती थी, काहे कि आके कुछो कुछो बोल देगा।
हम्म, हम्म,
तो चिलम लेने का इतना असर हुआ था, इतने ना आए, इससे ज़्यादा हो गया था। एक दिन तो क्या हुआ कि बुढ़वा क्या किया, बिना इतना ऊपर कपड़ा पहना, इधर नहीं पहना, और पूरा गांव में घूमने लगा बिना पैजामे के। अब जितना गांव की औरत है, लड़की है, सब भाग रही है, अब भाग भाग के अपना रूम दरवाज़ा बंद कर रही है। तो गांव का आदमी उसको पकड़ के मेंटल हॉस्पिटल ले गया, मानसिक इलाज जहां होता है ना, पागल खाना, वहां ले जाके इलाज करवाया।
हम्म। आप नीतीश जी की कहानी कह रहे हैं?
नहीं, नीतीश जी के साथ कुछ और हो सकता है, लेकिन हम एक उदाहरण दे रहे हैं, एक ऐसा उदाहरण दे रहे हैं। तो नीतीश जी के साथ हो सकता है कि ये बात नहीं हो, अगर हो या नहीं हो, मानसिक स्थिति तो ठीक नहीं है। जो बयान आप हमारे सामने नहीं दे सकते हैं, Nitish Kumar का बोल नहीं सकते हैं, वो बयान वो दे दिए हैं। इसका मतलब है कुछ तो प्रॉब्लम है।
वो हम्म,
हम पहले भी कहे हैं कि Nitish Kumar मुंह खोलेंगे तो पता चल जाएगा कि ये क्या है। तो Nitish Kumar खुद एक मेंटल हॉस्पिटल बनाए हैं, 123 करोड़ खर्चा किए हैं कोलीवर में एक मानसिक आरोग्यशाला बनाए हैं, हॉस्पिटल, मेंटल हॉस्पिटल।
हम्म।
तो वहाँ Nitish Kumar को भर्ती करा देना चाहिए। Nitish Kumar के बनाए अस्पताल में Nitish Kumar को भर्ती करा के उनके मानसिक स्थिति की जांच करानी चाहिए। अगर सब कुछ ठीक है तो ऑल is well, नहीं ठीक है तो इलाज कराइए।
नीतीश जी के साथ मंत्री रहते हमेशा, अशोक चौधरी जी उनके लाडले मंत्री, वो कह रहे हैं कि सेक्स एजुकेशन दे रहे हैं, इससे जनसंख्या में नियंत्रण होगा।
अशोक चौधरी की बेटी की अभी शादी हुई है, अगर अपनी बेटी को वो ये ज्ञान देते हैं जनसंख्या नियंत्रण करने के लिए तो ठीक है, ये एजुकेशन है। और अपनी बेटी के साथ बैठ के अशोक चौधरी अपनी बेटी के साथ बैठ के ये बयान सुन सकते हैं, इतनी बेशर्मी है उनमें, तो ठीक है, एजुकेशन है।
माफी तो मांग लिया ना सर।
माफी कुछ हम आपको कुछ कर दें, अभी हम माफी मांग लें, ऐसा होता है?
<clears throat> मंशा तो सही था कि नियंत्रण हुआ है, यदि लड़कियां शिक्षित हुई है तो जो दर बता रहे थे कि 1.6 हो गया है, देश में 1.7 है, जो 2 का रेशियो निर्धारित है राष्ट्रीय, उससे कम हुआ है, वो उसके संदर्भ में बोल रहे थे।
हम्म, देखिए देखिए Nitish Kumar जो कुछ बोले हैं ना, वो जब इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ते थे तो वो अपने ज़माने में क्या करते थे और उनके दोस्त क्या करते थे, उस दौर की बात है ये जो Nitish Kumar सदन में बोले हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
आज के दौर की लड़कियां वैसी नहीं हैं।
हम्म,
आज के दौर, दौर की लड़कियां जानती है कि कॉन्डम भी कोई चीज़ है, गर्भ निरोधक गोलियां भी कोई चीज़ है। वो वो नहीं कहती है जो Nitish Kumar कह रहे हैं, वो उनके ज़माने की बात है। हो सकता है Nitish Kumar के साथ ऐसी परिस्थिति आई हो, हो सकता है मैं हम बोल रहे हैं,
हम्म।
या उनके दोस्त लोग इंजीनियरिंग छात्र रहे हैं, कॉलेज में बहुत कुछ होता है, हुआ होगा।
तो ये स्थिति है। और जिस तरह का बयान Nitish Kumar दिए हैं, सारी हदें पार कर दिए हैं। Nitish Kumar का कोई भी बयान हो, टीवी पे चलने से पहले उसको सेंसर बोर्ड से पास कराना चाहिए कि ये 18 साल के उम्र के नीचे का बच्चा सुन सकता है, अवयस्क सुन सकता है, देख सकता है कि नहीं देख सकता। अगर नहीं देख सकता तो उसमें ए का सर्टिफिकेट दिया जाए, ट्रिपल ए वाला, ट्रिपल एक्स वाला दिया जाए। सारी हदें पार कर दिया। जितना ओटीटी प्लेटफॉर्म है सबको, सबका रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। जितना नेटफ्लिक्स हो, अल्ट हो, जितना वेब सीरीज जो बनता है ना वैसा वैसा वाला, सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया Nitish Kumar. अब अब Nitish Kumar के बयान को जैसे ही टीवी पे Nitish Kumar आएंगे, बाप बेटी बैठी रहेंगे और टीवी देख रहे होंगे तो पिताजी कहेंगे बेटी जरा चल जाओ अंदर पढ़ाई करो।
क्या लगता
बाप बेटी एक साथ Nitish Kumar के बयान को अब नहीं देखेंगे।
क्या लगता है उम्र का असर है? लगातार उनके बयानों को आप देखेंगे तो एक भी सेंटेंस को आप कंप्लीट नहीं कर पाते हैं वो। पहले उनके भाषणों को आप देखिए या फिर उनका इंटरव्यू देखिए, हर बात को वो चुन के बोलते थे, एक एक शब्द पर ध्यान होता था लोगों का और काफ़ी अच्छे नेता माने जाते थे।
देखिए, हम पहले
अभी क्या उम्र का असर लग रहा है इसका?
Nitish Kumar के उम्र का Nitish ही कुमार एगो आदमी है, लालू यादव कितनी उम्र है? कम उम्र है, दोनों साथ कॉलेज में पढ़ते हैं। लालू यादव सब बयान काहे नहीं देते हैं इस तरह का? अरे Nitish Kumar बताइए, इतना Nitish Kumar की आज ये बीमारी नहीं हुई है। नीतीश बिहार विधानसभा के अंदर Nikki Hembrom जो आदिवासी समाज की विधायक हैं, वो आदिवासियों की प्रॉब्लम की बात कर रही थी, तो Nitish Kumar क्या बोले कि आप इतनी सुंदर हैं।
हम्म।
अब आदिवासी समाज की विधायक सदन में आदिवासियों की समस्याओं पर बोलती है तो Nitish Kumar कहते हैं कि आप इतनी सुंदर हैं, आपको पते नहीं कि हमने आदिवासियों के लिए क्या किया। और बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान Nitish Kumar Rabri Devi के बारे में क्या बोले? बिहार की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री Rabri Devi हैं, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनके बारे में Nitish Kumar क्या किए कि बेटा के चक्कर में बेटी पैदा किए। ये बयान किसका है? तो ये आज कोई नया थोड़े है। कंट्रोल नहीं कीजिएगा तो यही होगा। और एक चीज बताते हैं कि मस्त राम का की कहानी आती थी किताब पहले, जब इंटरनेट नहीं था, सीडी नहीं था, डीवीडी नहीं था, उस समय मस्त राम की किताबें आती थी।
पहले।
पता नहीं चलता था कि कहाँ छपती है, लेकिन हर जगह पहुंचती थी और आज तक पता नहीं चला कि उसके असली लेखक कौन थे। मस्त राम को फेल कर दिए Nitish Kumar. सदन में ऐसी बात करते हैं। स्थिति क्या है, अब बिना डॉक्टर से मिले, हम एक Dr. Jagdish Prasad हैं, इतने बड़े डॉक्टर इंटरनेशनल, उनसे भी बात किए थे कि Nitish Kumar को क्या दिक्कत है, भूल जाते हैं, करने का कुछ करते हैं कुछ, तो बताए थे कि कोई बीमारी है, हम क्लिप लगाएंगे अभी। आप बहुत बड़े डॉक्टर इस देश के हैं और डायरेक्टर जनरल भी आप रह चुके हैं भारत सरकार में, हेल्थ डिपार्टमेंट में, और विदेश में भी आप इलाज किए हैं, रिसर्च किए हैं, तो ये क्या हो रहा है सर Nitish Kumar के साथ?
एज तो कोई फैक्टर नहीं होता है, लेकिन डिमेंशिया हो सकता है इस एज में।
हम्म हम्म ये कौन सी बीमारी?
डिमेंशिया मतलब याद भूलने का, भूल जाता आदमी, तो मतलब this is one of the disease which can occur to anybody.
हम्म हम्म Hmm
Alzheimer's हो सकता है, डिमेंशिया हो सकता है।
हम्म
तो जब तक उनका मतलब ब्रेन का जांच नहीं किया जाए, नहीं कर सकता।
इसको स्लिप ऑफ टंग कहा जा सकता है या फिर जानबूझ के, क्या कहेंगे आप?
स्लिप ऑफ टंग एक, अरे एक ही जगह न बोलिए, गलती एक जगह न होगी, दोनों जगह, बिहार विधानसभा, बिहार विधान परिषद यानी बिहार विधान मंडल, दोनों जगह बोले हैं, तो स्लिप ऑफ टंग कैसे होगा इसमें? एक चीज़ और है कि एक व्यक्ति जो एक दलित आईएएस का हत्यारा है, उसको रिहा कराने के लिए, उसको जेल से निकालने के लिए कानून बदल दे, तो उस व्यक्ति की मानसिक स्थिति क्या आप समझ सकते हैं?
हम्म, उसे मिलने भी जाते हैं।
हम मिलने भी जाते हैं। और जिस आदमी को ताड़ी और शराब में अंतर पता नहीं हो, ताड़ी को शराब की श्रेणी में ला दे, उसका मेंटल लेवल क्या है आपको पता है? आप समझ सकते हैं कि क्या मेंटल लेवल है? कुछ रंगरसिया टाइप का बूढ़ा होता है, तो बूढ़वन जब आपस में बात करता है तो ऐसी ऐसी बात करता है जो जवान लोग नहीं सुन सकता।
हम्म,
तो वैसनकन वैसनकन बूढ़ा से कई बार सार्वजनिक जगह पे जुबान से वो बात आ जाती है।
हम्म। क्या आरोप है कि अपने मंडली में इस तरह की बातें कर
करते होंगे। जो अब सदन में महिलाओं के बीच उनके पीछे महिला विधायक बैठी थी, मंत्री वो बैठी थी, उनके सामने ये सब बात बोल रहे हैं, तो अपनी मंडली में कैसी कैसी बात Nitish Kumar करते होंगे?
लेसी सिंह हम्म, उसी मंडली के छात्र अशोक, अशोक चौधरी कुमार।
अशोक चौधरी के कहने पर उनके जात के आदमी Nitish Kumar को एगो वोट नहीं देंगे, तो अशोक चौधरी के बगल में काहेल सटैले रहते हैं बताइए? पासी जात का आदमी भी अशोक चौधरी के कहने पे एगो वोट Nitish Kumar को नहीं देगा, लेकिन सटैले रहते हैं। कहला Nitish Kumar प्रधानमंत्री कहते हैं, ललन सिंह कहते हैं कि Nitish Kumar ने बिहार का नेतृत्व कर लिया, अब देश का नेतृत्व करेंगे। मतलब Nitish Kumar ने बिहार की धज्जियां उड़ा दी, बिहार को बदनाम कर दिया, अब देश की धज्जियां उड़ाने, देश के बदनाम कराने के लिए पीएम कैंडिडेट बनेंगे।
क्या आत्मघाती गोल कर लिया Nitish Kumar ने?
Nitish Kumar खत्म हो गए यहाँ से, Nitish Kumar हिट विकेट हो गए। Nitish Kumar कह रहे थे प्रधानमंत्री बनेंगे, अब ऐसा ऐसा आदमी कौन प्रधानमंत्री बनाएगा?
हम्म,
Nitish Kumar हिट विकेट हुए हैं, हिट विकेट, अपने बैटवा को विकेटवा पर मार दिए हैं, out, पीएम कैंडिडेट से आउट।
हिट विकेट, out, बिहार से
बिहार में Nitish Kumar अभी संन्यास ले लें, तेजस्वी को सीएम बना दें, ये है उपाय, ये एक के उपाय।
यही उपाय है, आखिरी रास्ता।
अब वो प्रधानमंत्री का सपना नहीं देखें, अब वो तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनावे और चल जाए संन्यास में।
उनसे अब नहीं होने वाला है।
नहीं होने वाला है। पहले कहता था कि भोजपुरी गाना गाने वाला जो भोजपुरिया गायक है वो बिहार को बदनाम करा रहा है, भोजपुरी को बदनाम कर रहा है।
हम्म।
अब मुख्यमंत्री उसके टॉप लीडर हो गए हैं।
नेता हो गए, अश्लीलता का नेता।
हाँ, अब मगही को बदनाम कर रहे हैं, मगही में बोलते हैं। हम आपको पहले भी बोले थे कि राष्ट्रपति आई और पेटवा ऐसे ऐसे करके बोल रहे थे, कहा ऐसे कर रहे हैं। उनकी हरकत देखिए, उनका एक एक एक्शन देखिए, समान स्थिति नहीं है। हमको चिंता है Nitish Kumar की, उनको इलाज की जरूरत है, उनको इलाज कराना चाहिए।